आज की इस वीडियो में हम डिज़ाइनर ट्राउज़र का mohri design बनाएंगे जो कि बहुत ज़्यादा आसान तरीका है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर कुछ पट्टियाँ और कुछ बुकरम की डिज़ाइन हमने कट कर कर रख ली है। तो इसको किस तरीके से हमने कट किया है आगे की वीडियो में देखेंगे, बट उससे पहले चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लेना। अब यहाँ पर देखिए पट्टी की लंबाई हमने इस तरीके से ली है, जितनी कि आपकी मोरी की लंबाई है उससे हमने डबल कर कर पट्टी की लंबाई कट की है। उसके बाद इसकी चौड़ाई मैंने साढ़े चार इंच की रखी है और बैक साइड में हमने पेस्टिंग पेपर चिपका लिया है जो कि हार्ड हो जाएगा और अच्छे से हम यहाँ पर डिज़ाइन बना सकेंगे। कॉर्नर से इस तरीके से फैब्रिक को फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर देखिए एक लाइन ड्रॉ हो जाती है। उसके बाद आपने जितनी भी लाइन ड्रॉ करनी है इसी के अकॉर्डिंग करना है। तो इंची टेप को अपने सीधा ऐसे रखते जाना है, यानी कि तिरछा करके हम रखेंगे बिल्कुल सीधा। और उसके बाद अपने हिसाब से आपने लाइन ड्रॉ कर लेनी है, दूरी कम या ज़्यादा अपने हिसाब से रख सकते हो आप। तो तकरीबन यहाँ पर एक इंच की दूरी मैं रख रही हूँ और सारी लाइन हमने अच्छे से ड्रॉ कर ली है। उसके बाद यहाँ पर हम Pintucks डालेंगे। तो ये डालने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। देखिए जब हम शुरू करेंगे सिलाई को तो यहाँ से हल्का सा दबाव लेंगे और फिर आगे की साइड बढ़ते जाएंगे तो यहाँ से हल्का सा दबाव बढ़ा देंगे और जब हम सिलाई को उतारेंगे तो उतारते हुए ही आपने सिलाई को उतारना है। देखिए दूसरा मैं आपको ये इस तरीके से डालना बताती हूँ। जैसे कि हमने यहाँ से फैब्रिक को फोल्ड किया, अब जैसे हम यहाँ से अपनी सिलाई शुरू कर रहे हैं तो सिलाई शुरू करते वक्त आपने सिलाई को उतारते हुए ही चलाना है। उसके बाद जब हम आगे बढ़ते जाएंगे तो सिलाई को ऊपर की साइड लेते जाएंगे, यानी कि कपड़े में दबाव लेते जाएंगे। और यहाँ पर देखिए जब हमें ये सिलाई ख़त्म करनी है तो उतारते हुए ही जाना है। इस तरीके से हमें ये सारी डिज़ाइन अच्छे से बना लेनी है। अब यहाँ पर मैंने कंप्लीट डिज़ाइन बना लिया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए पेपर पर हमने यानी कि बुकरम पर ये प्याली कट कर कर रख लिए हैं और उसके बाद इसको हमने चिपका लिया है, एक साइड से इसको फोल्ड कर लिया है। दूसरी पट्टी इसी के बराबर लेंगे और इसको इस तरीके से इसको ऊपर रखेंगे, जैसे हम कॉलर तैयार करते हैं उसी तरीके से इसको भी तैयार कर लेंगे। तो इसको ऊपर जैसे कि हमने डिज़ाइन बनाया है उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर सिलाई चला लेनी है। तो इसी तरीके से हमें कंप्लीट सिलाई चलानी है। अगर आपने प्याली कटिंग करना नहीं आते हैं तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताएं, इंशाअल्लाह ताला मैं आपको ज़रूर से सिखाऊंगी। तो यहाँ कंप्लीट हमने सिलाई कंप्लीट कर ली है। उसके बाद क्या करना है, आपने यहाँ से फैब्रिक को कट करना है। तो इसी के अकॉर्डिंग हल्का सा फैब्रिक हमें छोड़ते हुए बाकी का फैब्रिक कट कर देना है। तो इस तरीके से मैं अच्छे से फैब्रिक को कट कर रही हूँ और बहुत ज़्यादा भी आपने कट नहीं कर देना है, जो कि नोचेस लगाने के लिए आपके पास कपड़ा ही ना रहे। अब यहाँ पर आपने अच्छे से कट्स लगाने हैं ताकि हम इसको फोल्ड करें, यानी कि सीधा करें तो इसमें कोई भी झोल वगैरह ना आए। तो अच्छे से मैं यहाँ पर कट्स लगा लेती हूँ। देखिए काफ़ी ज़्यादा आसानी के साथ आपने यहाँ पर कट्स लगाने हैं और उसके बाद इसको ऐसे सीधा कर लें। जब हम इसको सीधा कर लेंगे तो आपने इसको प्रेस के साथ ही सेट करना है। ऐसे अगर आप चाहें तो सेट नहीं हो पाएगा, उतनी फिनिशिंग नहीं आएगी। तो देखिए मैंने अच्छे से इसको सेट कर लिया है प्रेस से और उसके बाद ऊपर से हमने सिलाई लगा दी है और यहाँ से इस फैब्रिक को भी हमने फोल्ड कर लिया है प्रेस से।
अब इसको लगाने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो आपने ट्राउज़र लेना है और ट्राउज़र आपने तकरीबन जितने आप इंच की डिज़ाइन लगाना चाहते हो उतना इंच आपने कम कर कर ले लेना है। तो मैंने यहाँ पर फोर इंच की तकरीबन कम कट किया था और उसके बाद यहाँ पर हमने डिज़ाइन पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो यहाँ पर पहले तो ये Pintucks वाली अपने पट्टी को इस तरीके से जोड़ देना है, यानी कि जब आप ट्राउज़र कट कर रहे हो तो आपने देखना है कि कितनी डिज़ाइन आप कंप्लीट करोगे। इन पट्टियों को पहले से ही कट कर कर रख लें, उसके बाद आपको अंदाज़ा हो जाएगा, उसके हिसाब से ही आपने ट्राउज़र को कम करके कट करना है। तो मैंने यहाँ पर ये पट्टी को अभी जोड़ दिया है और जोड़ने के बाद यहाँ से मैं लगाऊंगी लपकी सिलाई। अगर आप चाहें तो कोई भी लेस वगैरह का यूज़ भी कर सकते हो, बट मैं यहाँ पर ऐसे ही सिंपल इसको बना रही हूँ। तो ऊपर से आपने लपकी सिलाई लगा देनी है यहाँ पर फिनिशिंग के साथ। तो मैं यहाँ पर लपकी सिलाई लगाती हूँ, तब तक आपने करना क्या है, रेड कलर के बटन पर क्लिक कर कर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि मैं कोई भी अच्छी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए और आप सबसे पहले अच्छा डिज़ाइन सीख पाओ। तो यहाँ पर जो हमने प्याले कट कर कर रखे हैं, इनको लगाने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। जहाँ से हमने आपने इस तरीके से भी रख देना है और सिलाई को लगा देनी है। तो ये भी आसान तरीका है। एक दूसरा तरीका ये है कि जो हमने फैब्रिक को फोल्ड कर कर रखा था प्रेस से, तो उसी को आपने इस तरीके से फैब्रिक को खोल लेना है और जहाँ से हमारी तह टूटी हुई है प्रेस से, वहाँ पर आपने सिलाई को चला देना है उल्टी साइड से। तो उल्टी साइड से रखते हुए ही हमने यहाँ पर सिलाइयों को चला लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर कंप्लीट सिलाई लग कर लेती हूँ। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कर दिया करें। तो यहाँ पर हमने पूरी सिलाई कर दी है। उसके बाद देखिए ऊपर की साइड ये देखिए ऐसे आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें एक और सिलाई लगा देनी है। तो हुआ ना बहुत ज़्यादा आसान तरीका और, और भी अच्छे अच्छे डिज़ाइन मैं इंशाअल्लाह ताला आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तब तक के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से करना। अब यहाँ पर मैंने कुछ मोती वगैरह लिए हुए हैं, अगर आप इनको लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो और अगर ऐसे ही सिंपल रखना चाहते हो तो वो भी अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर मैं कॉर्नर पर इस तरीके से मोती अटैच कर देती हूँ। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से मोती को लगा दिया है सुई धागे से और दोनों मोरी अच्छे से कंप्लीट हो चुकी हैं। अब ये कंप्लीट करने के बाद आपने अपनी मोरी को बंद कर लेना है। जैसे नॉर्मल हम सिलते हैं ट्राउज़र, उसी तरीके से आपने सिंपल तरीके से इसको सिल लेना है। सिलने के बाद हमारा ट्राउज़र का mohri design कुछ इस तरीके से आया है और पहनने के बाद माशाल्लाह इसका लुक बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो मैं आपको ये हाथों में डालकर दिखाती हूँ, आप स्लीव्स भी बना सकते हो इस तरीके से। तो चलिए मैं ये हाथ में डालकर दिखाती हूँ किस तरीके से लुक आएगा। ये हमारा हाथ है, पैरों में भी बहुत ज़्यादा अच्छा लुक आएगा। तो कैसा लगा आज का वीडियो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर से बताएं। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, टेक केयर और चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर से किया करें।